महुदय, दूसरी जो हमारे टैक्स हैं जैसे इंकम टैक्स है, सूपर टैक्स है, मृत्यू टैक्स है, वे अच्छी तरह से वसूल नहीं हो पाते हैं बहुत से धनवान लोग जो इन टैक्सों के देने वाले हैं, वे सरकार को किसी न किसी तरीके से धोका देकर इन टैक्सों के देने से छूट जाते हैं और सरकार भी उन से इन टैक्सों को वसूल नहीं कर पाती हैं इसलिए मेरा निवेदन है कि जो ऐसे धनवान लोग हैं जिनके उपर सरकार का टेक्स बकाया है जो टेक्स देने में चोरी करते हैं उन से सक्ती के साथ टेक्स वसूल किया जाना चाहिए सरकार की यह नीती रहती है कि कुछ सालों तक वहे इस तरह का टेक्स धनवानों से वसूल नहीं कर पाती है उन्हें बाद में माफ कर दिया जाता है इस तरह की जो नीती है वहे अच्छी नहीं है सरकार को धनवानों से समय पर और सक्ती के साथ टेक्स वसूल करना चाहिए हमारे देश में वाता नुकूलित बात चारों तरफ चल रही है रेल में आप जाएए तो आपको डिब्बे वाता नुकूलित मिलेंगे और चीजों के रखने के लिए भी अब वाता नुकूलित मकान बनने लगे है इसलिए मेरा निवेदन है कि जितनी भी हमारे देश में ऐसी चीजें हैं इनके अतिरिक्त जैसे शराब है, सिग्रेट है इन पर भी सरकार खूब टेक्स लगा सकती है और अपना घाटा पूरा कर सकती है इसके उपरांत अगर इनकम टेक्स और सूपर टेक्स में बढ़ोतरी की जरूरत है तो वह भी उसको बढ़ाना चाहिए लेकिन जो नए टेक्स बढ़ाए हैं उन में खास कर क्रिशी पर जो टेक्स लगने जा रहा है सरकार को चाहिए कि उसे माफ कर दे उसे बिलकुल हटा दे मैं इस संबंध में इतना ही अपवाद ग्राइह मानता हूं कि जिन व्यापारियों ने काला बाजार में पैसा कमाया है अगर वे अपना पैसा चिपाने के लिए उसको जमीन पर लगाते हैं यानी खेत मोल लेते हैं अगर अंगूर के बाग लगाते हैं और इस तरह से अपने काले धन को सफेद धन करना चाहते हैं ऐसे धनवानों के उपर क्रिशी टैक्स लगाने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है विक्त मंत्री महोदय का कहना है कि जो इनकम टैक्स देने वाले लोग हैं अगर वे खेती करते हैं तो उन्ही के उपर यह टैक्स लगाया जाएगा लेकिन मुझे डर इस बात का है कि जब सूखे के साथ गीली चीज भी जल जाती हैं तो ऐसा भी हो सकता है कि धनवान किसानों के बाद दीरे दीरे मद्यम तथा छोटे किसानों की भी बारी आ जाए और इस तरह से दीरे दीरे मद्यम तथा छोटे किसानों पर भी टैक्स लग जाए दूसरी बात मैं यह कहना चाहता हूँ कि हर प्रांत में कहीं जमीन की मर्यादा 25 एकड है कहीं 15 एकड है कहीं 40 एकड है खेती के उत्पादन की शमता वारशिक 1800 रुपए की आए मान कर किसानों की एकनॉमिक होल्डिंग बना दी गई है उन सब किसानों का भूमी राजस्व सदा के लिए माफ कर देना चाहिए क्योंकि शहरों में जिनके पास खेती नहीं होती माहुदय पहले विश्वयुद के बाद जितने पुंजीवादी देश थे वे करीब करीब खत्म हो करके सिर्फ चार देश रहे गए थे जो नाम गिनाने लायक थे ब्रिटेन, जापान, अमरीका और फ्रांस ये चार राश्ट थे लेकिन दूसरा विश्वयुद समाप्त होने के बाद सब देश इतने कमजोर हो गए की दूसरी श्रेणी में आ गए सिर्फ एक अमरीका रह गया और मैं आपसे कहना चाहता हूँ जो आगे का समय आने वाला है निश्चित रूप से अमरीका की वह शक्ती आगे जाकर नहीं रहेगी क्योंकि संसार में जो गरीबों की शक्ती बढ़ रही है उस शक्ती को कोई रोक नहीं सकता है कोई पार्टी या सरकार बीच में जाकर भले ही कुछ देरी लगाए कुछ गड़बड़ी फैलाए लेकिन उस शक्ती को आगे बढ़ने से रोक नहीं सकते यह बात निश्चित है यही वजह है हम लोगों ने देखा जहां पहली लड़ाई के बाद एक सोवियत रूस का राज्य कायम हुआ था तब से हिंदुस्तान में अफगानिस्तान में टर्की में राश्ट्रिय आंदोलन हुए थे और वहे पनपते पनपते दूसरा विश्व युद्ध आते आते यह इस्थिती हो गई की सिर्फ रूस ही समाजवादी देश नहीं रहा बल्कि और भी कितने देश समाजवादी हो गए और भी कितने राज्य स्वतंत्र हो गए यह भी हम लोगों ने देखा है मेरे कहने का मतलब यह है कि दोनों शक्तियों के टकराव में जो गरीबों की शक्ती थी मजदूरों की शक्ती थी काम करने वालों की शक्ती थी और दूसरी पुंजी वादी शक्ती थी उसमें जो कमजोर शक्ती थी वह कमजोर होते हुए भी आगे बढ़ रही है इसलिए कहा जा सकता है कि अमरीका की शक्ती का भी हास होगा और अभी जो घटनाई अंतराश्ट्रिय शेत्र में हुई है वे इस बात का प्रमान है कि उनकी शक्ती दिनों दिन कम हुई है लेकिन यह भी सही है कि इसमें रूस का भी हाथ है रूस ने इधर बांगलादेश के समय या उसके पहले भी और इस वक्त भी यानि इसराइल और अर्बों के युद्ध के समय भी जो भूमिका अदा की उसमें रूस ने अच्छा काम किया इस बात को हम मानते हैं अभी रूस की तरफ से श्री ब्रेजनेव आये थे और इस सिलसिले में जो समझोता हुआ है उस समझोते को भी हम अच्छा समझोता समझते हैं और इस माने में अच्छा समझते हैं क्योंकि हिंदुस्तान जब आर्थिक द्रिष्टी से कमजोर है तो अपने को मजबूत करने के लिए अगर कोई उपाय करता है तो वह ठीक करता है लेकिन एक दोश हिंदुस्तान में भी है और वह दोश यह है कि हिंदुस्तान के लोग इतने भावक हैं कि वे अपनी भावनाओं के बहाव में बह जाते हैं और इतने बह जाते हैं कि जितना उन्हें नहीं बहना चाहिए चीन के साथ जब संबंध कायम हुए थे तो उस समय भी वे लोग अपनी भावना में बह गए थे और अंत में तिबबत को खो दिया जो हिंदुस्तान के लिए पीछे एक सिरदर्द का कारण बन गया है अभी और इसके पहले भी दोनों सरकारे संगठित थी